नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और मैं हूं आपके साथ रमन राय। बिहार कर्मचारी चयन आयोग के तिरपन हजार अभ्यर्थियों की बहाली की प्रक्रिया अभी तक आयोग के द्वारा लटकी हुई है। आठ दिसंबर को इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति की बात कही गई थी काउंसलिंग के बाद, लेकिन अभी तक आयोग के तरफ से इनकी काउंसलिंग की डेट जो है वो निर्धारित नहीं की गई है। और अब इसको लेकर जो अभ्यर्थी है वो 7 दिसंबर को आंदोलन करेंगे BSSC ऑफिस के बाहर। इन अभ्यर्थियों के द्वारा कहना है कि अभी तक आयोग के तरफ से जो काउंसलिंग की डेट थी उस पर पुनर्विचार नहीं किया गया है, उसको फिक्स नहीं किया गया है और इसको लेकर अभ्यर्थियों की जो नियुक्ति है, काउंसलिंग है, वो अभी तक लटकी हुई है। आयोग ने जो डेट निकाला था 8 दिसंबर का, अभी तक उस पर कोई सुनवाई नहीं हुई है और अब सभी जो अभ्यर्थी है वो आयोग के खिलाफ कहीं ना कहीं जो आंदोलन है वो 7 दिसंबर को निकालने जा रहे हैं। और इसको लेकर जो छात्र नेता दिलीप है उन्होंने क्या कुछ सरकार को कहा है और क्या मांग की है और सभी अभ्यर्थियों को कहा है कि वो आए और आयोग के खिलाफ अब धरना करे, आंदोलन करे। इसको लेकर छात्र नेता दिलीप ने क्या कुछ कहा है, सुनिए आप।
नमस्कार दोस्तों, मैं दिलीप कुमार। दोस्तों, BSSC को उसी की भाषा में जवाब देने का समय अब आ गया है, क्योंकि BSSC जो है लगातार तिरपन हजार से ज़्यादा परीक्षार्थियों के साथ खिलवाड़ कर रही है, उनकी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ कर रही है और हर रोज़ कुछ ना कुछ खबरें बाहर लीक करवाती है जानबूझकर कि आज मीटिंग हो रहा है तो आज शाम तक लिस्ट आ जाएगा, तो आज रात तक काउंसलिंग की तिथि घोषित हो जाएगी। और ये सिलसिला कई दिनों से चला रहा है और अभी तक काउंसलिंग की तिथि घोषित नहीं हुई, काउंसलिंग का लिस्ट जारी नहीं हुआ। और चौदह पंद्रह दिसंबर को एएनएम की काउंसलिंग होगी, उसके लिए आज लिस्ट जारी हो गया, लेकिन 8 दिसंबर से BSSC प्रथम इंटर स्तरीय बहाली की काउंसलिंग होगी तो उसका ना लिस्ट जारी हुआ ना कोई तिथि घोषित हुई। तो अब आप सोच सकते हैं कि क्या आपको लगता है कि 8 दिसंबर से काउंसलिंग शुरू होगी BSSC प्रथम इंटर स्तरीय बहाली की? किसी भी परिस्थिति में काउंसलिंग शुरू नहीं होने जा रही है 8 दिसंबर से। तो इसलिए अब आप लोग 7 दिसंबर को आंदोलन के लिए तैयार हो जाइए और पूरी तैयारी के साथ 7 दिसंबर को सुबह 11 बजे BSSC ऑफिस आइए और BSSC को उसी की भाषा में जवाब दीजिए। और आप लोग जब BSSC ने बार बार कहा कि हम काउंसलिंग करवा रहे हैं फलना तारीख से फलना तारीख से और नहीं करवाया, तो अब हम लोग अपना काउंसलिंग खुद करवाएंगे BSSC ऑफिस में जाकर, और उस दिन तिरंगा झंडा के साथ आइए और काउंसलिंग हम लोग खुद वहां पे करवाएंगे। BSSC ऑफिस में जाके हम लोग अपना काउंसलिंग खुद करवाएंगे। तो आप लोग सभी लोग आइए और घर बैठे मत रहिएगा। आज ही देखिए एक कई स्टूडेंट सबको फोन किए हैं, कह रहे कि हम सुसाइड कर लेंगे, हम आग लगा लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। मैंने एक ऑडियो भी ग्रुप में इसलिए डाला है कि आप लोग देखिए कि कैसी परिस्थिति में परीक्षार्थी जी रहे हैं, कि आत्महत्या करने के लिए अब तैयार हो रहे हैं, मजबूर हो रहे हैं। और ये बेशरम BSSC और बेशरम सरकार को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो अगर आप इसी तरह घर बैठे रहे तो देखिए जिस तरह से ये परीक्षार्थी आज आत्महत्या करने की बात कर रहे हैं, कितने डिप्रेशन में है।
कल को आपके साथ भी इस तरह का सिचुएशन आ जाएगा कि आपका दिमाग काम नहीं करेगा कि क्या करे नहीं करे। तो ऐसी परिस्थिति हम नहीं चाहते कि किसी की जिंदगी में आए कि उनको सुसाइड करने की बात मन में आए, उनका सुसाइड करने का नौबत आ जाए, ऐसा होना भी नहीं चाहिए। तो आप लोग अपने हक और अधिकार के लिए लड़िए, संघर्ष कीजिए। आत्महत्या करना कोई सोल्यूशन नहीं है, लेकिन अपने हक और अधिकार के लिए लड़िए। इसलिए 7 दिसंबर को हर हाल में आप लोग BSSC ऑफिस 11 बजे आइए। और BSSC जो लतखोर हो गया है तो इसको उसी की भाषा में जवाब देना होगा, क्योंकि जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो टेढ़ी उंगली से निकालना पड़ता है। तो BSSC जो है ऐसे नहीं समझ रहा है तो इसको उसी की भाषा में समझना, समझाना पड़ेगा। अब वक्त आ गया है और आप लोग जिस तरह का आंदोलन करना चाहते हैं उसी तरह का आंदोलन आप लोग कीजिए, हम आप लोग को अब रोकने वाले नहीं हैं। लेकिन 7 दिसंबर को आप लोग पूरी एकजुटता के साथ 11 बजे BSSC ऑफिस पहुंच जाइए और आप लोग जिस तरह का आंदोलन करना चाहते हैं उसी तरह का कीजिए, हम रोकने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये लोग ऐसे आप समझने वाला नहीं है, ये लोग को उसी के भाषा में जवाब देना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत ही लोग नौटंकी कर दिया है। अब ये तिरपन हजार से ज्यादा परीक्षार्थियों के साथ दिन रात ही टॉर्चर कर रहा है, मानसिक रूप से प्रताड़ित कर रहा है। ये आज ले, आज आ जाएगा तो कल आ जाएगा, परसों आ जाएगा, ये कोई तरीका होता है? सुबह में आ जाएगा, दोपहर में आ जाएगा, शाम में आ जाएगा, रात में आ जाएगा, और आ नहीं रहा है, कुछ हो नहीं रहा है यार। एक नोटिस डाल दीजिए कि कब आप काउंसलिंग करवाइएगा, कब लिस्ट जारी कीजिएगा। इतना करने में क्या दिक्कत है BSSC को? लेकिन ये ऐसे सुधारने वाला है नहीं, इसको सुधारना पड़ेगा अब हम लोग को। तो स्टूडेंट पावर दिखाना पड़ेगा। 7 दिसंबर को सुबह 11 बजे BSSC ऑफिस आइए। अगर आप लोग नहीं आते हैं तो ये आपकी गलती होगी। और आगे जब BSSC सचिव अध्यक्ष रिटायर हो जाएंगे तो सीटों की बिक्री और ज्यादा होगी, अभी भी हो रही है, जितना लेट होगा बहाली उतना ज्यादा सीट बिकेगा। और आगे जब सचिव अध्यक्ष रिटायर होंगे, नए लोग आएंगे, तो वो लोग अपने हिसाब से फिर मनमानी करेंगे, सीटों की बिक्री करेंगे। और गलती से कहीं कोरोना का कुछ हो गया तो लॉकडाउन लग गया तो फिर एक साल गया, तो आप सोच लीजिए कि 2023 में आप बहाली को पूरा करवाते रहिएगा। तो इसलिए घर मत बैठे रहिए और 7 दिसंबर को हर हाल में BSSC ऑफिस आइए। धन्यवाद, जय हिंद।